पिछले बार सदन का रूख हम सब ने देखा है आज देश में एक जाग रूखता है हर नागरिक सदन की गतिवीधी को बहुत बारिकी से देखता है और आज देश की हर छोटी मुटी घटना को पहुंचने की रीच भी बहुत है तो सामान ने मानवी तक सारी बाते पहुती है और उसके कारण डिसकसन में जिनका इंटरेस्ट नहीं होता है डिबेट में जिनका इंटरेस्ट नहीं होता है उनके प्रती समाज में स्वाभाविक नाराजगी प्यदा होती है मैं आशा करता हूँ कि सभी हमारे आदर ने साउसत इन जन भावनाओं को ध्यान में रखते हुए इस बजेट सत्र का उपयोग गहराई से, विस्तार से, जानकारियों से भरपूर, चर्चा में हिस्सा लें, अपने विचार रखें, सदन को लाभानवित करें, सरकार को भी लाभानवित करें, और हमारे पास इस सत्र में जितना भी काम है, उसका सरवाधिक उपयोग, हमारे सभी आदर ने साउसत करें, ऐसी मेरी उनसे अपेक्षा है, और मैं ये भी जानता हूँ, कि अब जब अपने अपने खेत्र में भी उनको जाना है, तो इस बार सदन में जो उत्तम और सकारात्म वहवार रहा होगा, उसका एक सकारात्म अगलाब, मादान में भी सदस्वों के तरिप लोगों के देखने के वहवार में भी नजर आता रहता हूँ, मुझे विश्वास है, इस गंभीरता को सभी लोग स्विकार करेंगे, सबका साथ, सबका विकास, इस मंत्र को लेकर के हम चले हैं, आगे भी इसके लिए हम प्रतिबत्ध हैं, कमिटेड हैं, सदन में भी सबका साथ लेकर के देश के विकास के लिए काम करने के निर्णव में हम आगे बढ़ना चाहते हैं, हमारी पूरी कोशिश रहेगी हर विशेपर चर्चा करने के लिए हम उत्सुख हैं, मैं स्वागत करूँगा खुले मन से चर्चा का, मैं स्वागत करूँगा सदन की कारवाई अच्छे रंग से चले इसका मैं स्वागत करूँगा कि यहां सभी सदसे मिल करके भावी भारत के निर्माण में कुछन कोजी योगदान देने का गर्व प्राप्त करें बहुत बहुत धन्यवाद